तो दोस्तों क्या आपको पता है जो हम कुछ भी डेक्स्टॉप में गलती से डिलीट कर देते तो उस चीज को हम कैसे फिर ला सकते रिकोवरी कर सकते तो हमें कोई डाउनलोड करने का ज़रूरत नहीं है तो चलिए मैं आपको बता देता हूं तो मैं अपना जाता हूं पर तो यहां पर मैं कुछ रेकोड करके रखा है तो मैं आपको दिखा देता हूं ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो मैं यह कुछ मतलब रेकोड करके रखा है तो मैं अगर मानलो इसे डिलीट कर देता हूं ठीक है कंट्रोल ए स्लेक्ट आल मैं इसे डिलीट नहीं करता हो तो यह जरूरी है मेरा तो यह यहां पर आप देखो यह जो लेक हो रखा है सारा फाइल तो आप देख सकतो है मैं इसे कर देता हूँ delete oh my god delete हो चुका है तो अब देख सकते हो यह जो चीज है मैं control z control z करता हूँ तो यह undo undo नहीं हो रहा है तो मैं इसे simply क्या करता हूँ इसे यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ इसे कैसे लाना है ठीक है तो simple आपको जाना है आपका यहाँ पे देख सकते हो recycle bean पे यहाँ पे देख सकते हो ठीक है तो यहाँ पे आप क्या करो click, double click करो उसके बाद आप क्या करो यहाँ पे आप देख सकते हो यह जो delete file है यह सारा delete होकर मतलब यहाँ पे आ गया मैरा यहां पे नहीं सो कर रहा है ठीक है तो आपको यह चीज़ तो केलिर हो चुका है जो हम डिलीट करते हैं तो recycle bean में पहले जाके फस जाता है ठीक है और यहां से आप चाहो तो जब तक empty नहीं करते हो उससे recovery कर सकते हो तो मैं इसे आपको दिखा देता हूँ तो मैं यह करता हूँ recovery तो मैं select all आप चाहो तो आप मतलब आपने हिसाब से particular जो चाहिए आप उसे भी कर सकते हो लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ सारा recovery करके तो इसे मैं कर देता हूँ इसे दिखानी रहा था option तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह restore ठीक है restore कर देता हूँ तो आपका सारा क्या हो चुका यहाँ से transfer हो गया आप देख सकते हो सारा यहाँ पे आ गया ठीक है तो यह फिलाल मेरा not responding में चला गया है तो यहाँ पे आप जो delete हो चुका है आपका सारा आपका यहाँ पे आ जागा ठीक है आप देख सकते हो यह सारा जो documents जो मैं delete किया था तो यह सारा यहाँ पे आ चुका है तो आप वैसे आप इसे play भी कर सकते हो आप देख सकते हो यह देखो आप यह play भी हो चुका है तो मैं रेकॉर्ट करके रखा था तो इसे करता हूँ क्लोस तो यह चल भी रहा है आप सोचोगे कि नहीं यार रिकॉबरी तो हो गया चलेगा नहीं तो कोई ठाट पर्टी एप आपको जरूरत नहीं है डाउनलोड करने के लिए आप जस्ट यह मतलब जो ट्रिक है इसे फोलो कर सकते हो तो आज के लिए ही अगर आपको ऐसा ही वीड़ियो चाहिए तो आप उसक्राइब कर लो और मेरे चैनल में जो घंटी है उसे दबा लो तो आपको क्या होगा जो आपका पास मेरा जो भी नया वीडियो आएगा तो आपको मिल जागा ठीक है आज के लिए इतना ही धन्यवाद